Welcome friend, मैं मंतोष और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Technical Mantosh में। सो फ्रेंड्स, आज के इस video में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास राशन कार्ड है तो आपने पिछले महीने कब राशन उठाया था, कौन से तारीख को राशन उठाया था और आपको राशन कार्ड डीलर ने कितना राशन दिया था, तो इसकी जानकारी आप आसानी से निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, video को शुरू करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दें ताकि मेरे लेटेस्ट video के अपडेट आप तक पहुंच सके। तो चलिए फ्रेंड्स, video को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने मोबाइल में किसी एक ब्राउजर को ओपन कर लेना है। ब्राउजर को ओपन कर लेने के बाद आपको यहाँ पे सर्च बार में टाइप कर देना है NFSA। लिख लेने के बाद आपको सर्च पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको जो लिंक देखने के लिए मिल रहा है इस वाले लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस वाले लिंक पे क्लिक करते हैं आपके सामने नेशनल फूड सिक्योरिटी पोर्टल का जो पेज है वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो राइट साइड में थ्री लाइन देखने के लिए मिल जा रहा है, ये थ्री लाइन वाले ऑप्शन पे आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे टच करते हैं आपको एक बार फिर से थ्री लाइन देखने के लिए मिल जाएगा। आपको इस वाले पे फिर से टच करना है। यहाँ पे जैसे ही टच करते हैं यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है राशन कार्ड। आपको ये राशन कार्ड वाले पे टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का ऑप्शन ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है ration card details on state portal. आपको इस वाले पे क्लिक कर देना है। इस वाले पे आप जैसे ही क्लिक करते हैं आपके सामने जितने सारे स्टेट है, जितने सारे स्टेट में राशन कार्ड दिया जा रहा है, सारे स्टेट आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे सारा स्टेट देखने के लिए मिल जा रहा है। तो आपका जो स्टेट है आपको उस स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे स्टेट को सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे ही सिलेक्ट करेंगे आपके सामने एक मैसेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको क्या करना है, ओके पे क्लिक कर देना है। जैसे आप ओके पे क्लिक करते हैं यहाँ पे ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको जो मेनू का बटन दिख रहा है ये मेनू वाले बटन पे आपको टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है लाभुक के कार्ड की जानकारी। तो आपको क्या करना है, इस वाले पे आपको टच करना है। इस वाले पे आप जैसे ही टच करते हैं यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिल जा रहा है पात्रता। तो आपको क्या करना है, ये पात्रता वाले ऑप्शन पे टच करना है। यहाँ पे आप जैसे ही टच करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे आपसे कुछ इंफॉर्मेशन जो है वो पुट करने के लिए कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे आपका राशन कार्ड का जो नंबर है वो राशन कार्ड का नंबर को यहाँ पे फिल कर देना और यहाँ पे आपको क्या करना है, पिछले मंथ को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको जो कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है, ये कैप्चा कोड को आपको इस वाले बॉक्स पे फिल कर देना है और उसके बाद आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। तो चलिए हम लोग यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है उसको फिल कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपना राशन कार्ड का जो नंबर है उसको फिल कर दिया। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, मंथ को सिलेक्ट कर लेना है। उसके लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे आपको टच करना है। टच करने के बाद आपका जो मंथ है वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो जैसे कि अभी मार्च चल रहा है फ्रेंड्स, तो आपको क्या करना है, पिछले महीना मतलब फरवरी को सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ पे फरवरी को जैसे ही सिलेक्ट करते हैं उसके बाद यहाँ पे आपको कैप्चा कोड को सही सही से फिल कर देना है। और अगर आपको कैप्चा कोड समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ पे जो रिफ्रेश बटन है इस पे आप क्लिक करके अपना जो कैप्चा कोड है उसको चेंज कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग कैप्चा कोड को फिल कर लेते हैं। कैप्चा कोड को फिल कर लेने के बाद सबमिट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो कार्ड का डिटेल्स है वो यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जा रहा है। उसके बाद आपको यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका जो पात्रता विवरण है, आपके पिछले महीने में कितना राशन आया था वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। और आप कौन से तारीख में राशन को उठाव किए थे और कितना मात्रा में आपने उठाया था ये भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिख रहा है कुल मात्रा उठाया आपने यहाँ पे कितना राशन उठाया था और यहाँ पे आपका राशन उठाव तारीख, आपका जो राशन कितने तारीख में उठाया था वो भी आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जा रहा है। तो फ्रेंड्स इस तरह से अगर आप पिछले महीने में आपको डाउट हो रहा है कि आपका जो डीलर है वो आपको राशन नहीं दिया है तो आप आसानी से चेक करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स आशा करते हैं ये वीडियो आपको पूरी तरह समझ में आ गया है। अगर mera video apko acha लगा तो मेरे वीडियो पे एक लाइक कर दीजिएगा और अगर मेरे चैनल में नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए thank you.